नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज छत्तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले कुछ चीज़ों का डिस्कशन मैं करना चाहूँगा आप लोगों से। आज का फैसला बहुत ही अहम भूमिका निभाएगा जो हमारे देश पर एक विकट संकट मंडरा रही है, उसको दूर करने हेतु। तो आपसे एक अनुरोध है, जैसे कि आज हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी मोदी जी ने किया, आप भी इस चीज़ को समझे और इस बारीकी को समझे और इस बीमारी के गहराई को समझे और आप अब अपने घर में रहें और घर में रह के ही सारा काम करें, बाहर ना निकले। कुछ ही दिन की बात है, इक्कीस बाईस दिन में समस्याएँ ख़त्म हो जाएंगी बहुत हद तक, अगर आप पूरा सहयोग करेंगे तो। तो आपसे ये भी अनुरोध है कि इस लड़ाई से लड़ने में आप भी अहम भूमिका निभाइए, एक जिम्मेदार पर्सन जैसे। मुझे पता है आप लोग निभाएंगे, लेकिन ये बातें मैं बार-बार इसलिए कह रहा हूँ या कहना उचित समझ रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं अपना फ़र्ज़ मैं निभा रहा हूँ, आप अपना फ़र्ज़ निभाइए जिम्मेदार बन के। हमें आपसे पूरा उम्मीद है कि आप ये करेंगे और एक दिन हम इस संकट से ज़रूर उभर पाएंगे, ये कन्फर्म है। तो सबसे पहली चीज़ कि इनका जो क्वेश्चन था उसके आधार पर मैं इस हथेली को देख रहा हूँ। तो आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, पहला बहुत समस्या में ये गुजर रहे हैं, तो क्या दिख रही स्थितियाँ ऐसी कब तक चलेंगी, क्या हथेली पर कैसे योग थे जो इतने कर्ज भी आ गए, कर्ज में भी हैं ये। और जब हमारी कन्वर्सेशन हुई थी ना तो काफ़ी भावुक हो गए थे, तो रोन रोने या भावुक होने से कुछ नहीं होता, ज़िंदगी है, कभी आपकी ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं, ये बहुत नॉर्मल है, इसके लिए पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। और मैं अभी आपको समझा दूंगा, दिखा दूंगा किस बात का ख्याल रखना चाहिए, उस विषय पर भी पूर्णतः चर्चा कर दूंगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, पूरा देखें, चीज़ें आपको समझ में आएंगी और समझने का प्रयास करें कि क्या स्थितियां हैं और क्यों ऐसी हो रही है। सबसे पहले चीज़, जब इसको मैंने देखा इस हथेली को, तो मुझे एक चीज़ तो नज़र आ गया कि प्रारंभिक समय में ऐसे लोगों को बहुत समस्या होता है किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए। वो मैं दिखा दूंगा कैसे। हमेशा ज़िंदगी पर विपरीत परिस्थिति बन जाएगी और विपरीत परिस्थिति बनने के मार्फत से व्यक्ति आगे बढ़ने में बहुत दिक्कत कर दे जाते हैं। और एक तो निर्णय लेने में परेशानी थी, दूसरी स्थितियां बहुत असामान्य थी। मैं दिखा देता हूँ कैसे। सबसे पहला चीज़ तो नज़र गया मेरे बुद्ध फिंगर पर। तो मैंने इनसे पूछा आप बिजनेस कर रहे थे, इसमें आपको बहुत घटा लगा? इन्होंने कहा हाँ, क्योंकि इनकी बुद्ध रेखा भी बहुत टूटी टूटी थी, इस केस में ये चीज़ें होनी आम बात है।
दो चीज़ें हो गई। अब उसके बाद और क्या स्थिति आपको दिखी गुरुजी? तो मुझे ज़रूर दिखी। अगर आप देखिए तो इनकी हथेली पर ना ये लाइन ज़्यादा आपको मौजूद होंगे। तो ये क्या होता है ना, ये आपकी जीवन पर विपरीत परिस्थिति बनाती है। अगर ये रहेगा ना तो इंसान को कोई भी चीज़ अचीव करने के लिए थोड़ा प्रयास ज़्यादा करना पड़ेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। व्यक्ति को प्रयास करना पड़ता है, ये कन्फर्म है। और प्रयास करने के बाद अब सफलता कैसी मिलेगी? तो देखो फेट लाइन तो आपकी ज़रूर आपकी हथेली पर है, तो कहीं ना कहीं प्रारंभिक समय से आपने पैसा ज़रूर कमाए होंगे, ये मैंने कहा, इन्होंने हाँ कहा था। अब उस समय भी पैसे कमाए होंगे तो विपरीत परिस्थितियाँ बनी होंगी, लेकिन पैसे अवश्य ही आपके पास आ जाते होंगे। लेकिन तीस वर्षों से ना, कुछ तीस से के बाद से फेट लाइन में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आया। यहाँ पर से भी हल्की डिस्टर्ब दिखी हमें, और यहाँ एक और ब्रांच जो था ना, ये भी हल्का डिस्टर्ब मुझे दिखा। तो जब आपकी फेट लाइन पर दो ब्रांचेस आ जाए ना, तो व्यक्ति अपने प्रोफेशन को चेंज करता है। और आपकी जीवन रेखा पर अगर ये वाली लाइन उसी पीरियड में दिख जाए तो विपरीत परिस्थिति बनेगी, ये कन्फर्म है, और व्यक्ति को इससे नुकसान होगा, ये कन्फर्म है। तो इस केस में मैं ना तो पैसे लगाने बोलता हूँ, ना तो कोई नया व्यापार शुरू करने बोलता हूँ। इस परिस्थिति में मैं जो आपका व्यापार रनिंग फेज में है या जिस काम में आप अव्वल हैं या आपके अतिरिक्त जिस काम के लिए प्रेरित कर रही है, उस काम का ही मैं आपको सजेशन देता हूँ। तो ये लाइन आपकी है, तो इसमें तो श्योर सर्टन वाली ही बात है कि कुछ समय के लिए आपका स्ट्रगल और बना रहेगा आपकी ज़िंदगी पर। अब वो चीज़ें मैं आपको दिखा दूँ तो इनकी 40 इयर्स में स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं, तो मान के चलो चालीसवें वर्ष की आयु से आपकी ज़िंदगी अच्छी गाड़ी पकड़ेगी। लेकिन हमारा एक प्रेडिक्शन है 36 के बाद स्थितियाँ आपको ठीक ठाक दिखेंगी आपके ज़िंदगी पर, क्योंकि फेट लाइन फिर धमाकेदार हो रही है। तो अभी आपकी 36 ईयर है, तो यहाँ पर से ना 36 37 में एक हल्की नेगेटिव एक्सपेंस है। इसको पूरा पूर्णतः नेगेटिव एक्सपेंस नहीं मानूँगा, ये इसको पॉजिटिव वे में ही लिया जाएगा। लेकिन 37 ईयर्स के बाद आपकी ज़िंदगी अच्छी दिखेगी और 40 ईयर्स से ना 40 ईयर्स से स्थितियाँ बहुत अच्छी है। अगर उसके बाद अगर आप फील करें तो कंटिन्यू प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, तो व्यक्ति को प्रोग्रेस मिलता है और परिस्थितियाँ भी विपरीत नहीं बनती। अब परिस्थितियाँ विपरीत बनने से क्या होता है ना कि आपकी भाग्य रेखा का अगर साथ नहीं होगा तो पैसा खर्च हो जाएंगे, और या हो सकता है कि आपकी निर्णय लेने में परेशानी हो आपकी किसी के हथेली पर। इस हथेली पर तो कंप्लीटली थी, लेकिन आपकी किसी हथेली पर अगर निर्णय लेने में परेशानी हो और ये स्थितियां बनी हो तो व्यक्ति के ज़िंदगी पर दिक्कतें आती हैं, ये एक बहुत सामान्य है। लेकिन एक राहत की बात यह है कि आपकी हथेली है राजयोग कारक, तो ऐसे इंसान की ज़िंदगी और गाड़ी चल लेती है बहुत ही आराम से, ज़िंदगी भी कट जाती है, गाड़ी भी चल लेती है और ज़्यादा विशेष दिक्कत नहीं होता। दिक्कत तो अब आपने कुछ ऐसी स्थितियाँ की होंगी अपनी ज़िंदगी पर, कुछ गलत निर्णय ले लिया होगा जो कि आपकी परिस्थिति ही थी, तो दिक्कत तो वो लाजमी है। तो ज्योतिष तो वहीं काम आता है ना, जब आप किसी चीज़ में पैसे लगा रहे हैं या किसी से कर्ज ले रहे हैं या किसी धंधे में लगा रहे हैं, तो वो क्या आपके लिए उचित है उस समय या नहीं है। तो ज्योतिषीय परामर्श उस समय ज़रूरी होती है। अब हो जाने के बाद क्या फ़ायदा। तो यही मैं कह रहा हूँ कि चलो अब जो हो गया सो हो गया, उस बात पे पानी डालते हैं। अब आपका एक प्रश्न होगा, गुरुजी आगे के विषय में बता दीजिए, अब जो हो गया वो तो हो ही गया, उसके लिए अब क्या कर सकते हैं। वाजिब बात है, अब आप क्या कर सकते हैं। तो आगे 40 के बाद ना आपकी स्थिति अच्छी है, उसके पहले 38 से कुछ स्थितियाँ अच्छी आपको नज़र आएंगी आपकी ज़िंदगी पर, लेकिन 40 वर्षों के बाद आपकी ज़िंदगी पर स्थिति बहुत ही शानदार मुझे दिख रही है। अपने कर्ज को उतार पाने में आप बहुत सक्षम रहेंगे। तो ये इनका पहला प्रश्न था। अब इनका दूसरा प्रश्न था कि किस चीज़ का व्यापार करूं। तो देखिए चंद्रमा बहुत बढ़िया है, शुक्र भी बढ़िया है, कपड़ों गारमेंट्स खाने पीने से जुड़ा हुआ कार्य आप कर सकते हैं, इसमें आपको सफलता मिलेगी। अब अच्छे खराब योग जो हथेली पर बन रहे थे, तो देखिए थर्टी सेवन थर्टी एट के बाद ना स्थितियां बहुत अच्छी है, बड़े बड़े योग आपके हथेली पर डेवलप्ड हैं, तो व्यक्ति को बेनिफिट मिलता ही मिलता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। पहला चीज़। दूसरा, आपकी अच्छी खासी प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, तो स्थितियां अच्छी होंगी आपके ज़िंदगी पर, एकदम अच्छी होंगी। तीसरा चीज़ मैं देखूँ तो आपके सारे ग्रहों में मूलतः स्ट्रेंथ है, तो व्यक्ति को राज्यों की प्राप्ति होती है और इंसान की ज़िंदगी अच्छे से कट जाती है। और मैं एक चीज़ आपको और बताना चाहूँगा, डरिए मत, लड़िए, चाहे कितना बड़ा भी संकट आए ना, लड़िए, डरिए मत, डरने से कुछ नहीं होता। अब दूसरी चीज़ क्या है इनकी, देखो अब इनके हथेली पर कुछ नेगेटिव चीज़ को मैं दिखाता हूँ। एक तो ये नेगेटिव आपकी मिल गई जो कि विपरीत परिस्थिति आपके जीवन पर बना रही थी। दूसरा, आपकी जो माइंड रेखा है ना वो काफ़ी अलग है, तो ऐसे इंसान बहुत इंडिपेंडेंट होते हैं और अच्छे डिसीजन मेकर ना होने की वजह से इनके द्वारा निर्णय गलत लिए जाते हैं इनके ज़िंदगी के प्रति, तो इस बात पर ख्याल रखिएगा। और दूसरी, ये लाइन आपके परिजन, आपके घर वालों में कहीं ना कहीं टेंशन्स को इंडिकेट करती है कि घर में कुछ ना कुछ प्रकार की परेशानी चलती रहती है जिससे आप काफ़ी डिस्टर्ब रहते हैं। तो वो परेशानी भी मैं आपके हथेली पर बखूबी देख पा रहा हूँ, तो इसके लिए भी आपको उपाय दिया जाएगा हमारे द्वारा। और कुछ लोग ये भी पूछते हैं मेरे से या कमेंट करते हैं कि आप भगवान हो जो आप उपाय, सबका आपके पास उपाय है। देखो उपाय मैं बोलता हूँ, मैं दूंगा, आप उसको ईमानदारी से करेंगे तभी आपके ज़िंदगी पर फ़ायदा आएगा। तो किसी भी चीज़ को सोचिए समझिए करिए, अपनी नेगेटिविटी आप मत दिखाइए, वो मुझे दिख जाता है। तो क्या होता है ना कि अगर मैं कभी चर्चा करता हूँ कि मैं उपाय दूंगा, तो उपाय में क्या दूंगा? क्या आप माथा टेकने मंदिर नहीं जाते? क्या आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो भगवान का आराधना नहीं करते? क्या आप सूर्य को जल नहीं देते? क्या आपको उचित नहीं लगता कि मैं शनि मंदिर जाऊं? क्या आपको उचित नहीं लगता कि एक बार जाके भगवान का दर्शन कर लूं, आपको शांति मिलेगी? तो बस यही उपाय हमारे द्वारा दिया जाता है।
तो बातों की बारीकी को समझे, उसके बाद कुछ भी चीज़ आप बोले, क्योंकि ये मैं जो आप कर रहा हूँ ना, आपके लिए ही कर रहा हूँ और आपके भलाई के लिए ही कर रहा हूँ कि आपको दिक्कत ना हो। अगर आप इस चीज़ को समझेंगे तो आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी होगी, नहीं समझेंगे तो भी ही अच्छी होगी, क्यों ख़राब होगी आपकी, लेकिन थोड़ा कष्ट आएगा। तो सबसे बड़ी चीज़ ये है। अब उसके बाद का मैं अभी चर्चा करूं तो कुछ अच्छे योग के विषय में। तो हथेली पर अच्छे योग अवश्य बने हुए हैं। आपकी फेट लाइन आपकी सैंतीस वर्ष के बाद अच्छी खासी कंडीशन में और बड़े स्क्वायर्स बने हुए, तो व्यक्ति को प्रॉपर्टी का साथ मिलता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब उसके बाद माइंड रेखा आपकी है प्रबल और हार्ट लाइन बहुत शानदार, मूलतः ग्रहों में स्ट्रेंथ है। बृहस्पति पर कुछ स्क्वायर नुमा आकृति का फॉर्मेशन हो रहा है। इस केस में व्यक्ति को अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति होती है, लेकिन 36 वर्ष के बाद, और 36 वर्ष के बाद 40 वर्ष के बाद आपकी हथेली पर अच्छे योग बने हुए हैं। तो ये कुछ पॉजिटिव योग थे। अभी इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझाऊंगा और प्रयास करिएगा समझने का, मेरे बार मेरे द्वारा क्या बोला जाता है उसको पूरा कोशिश करना है आपको समझने का, ना कि उसको गलत सेंस में लेने का। और थोड़ा हिम्मत रखना है, क्योंकि हिम्मत ही बहुत बड़ी चीज़ होती है। ये मैं बार बार इसलिए आ रहा हूँ क्योंकि हमारे ऊपर बहुत बड़ी विपदा पड़ी हुई है। जितना टेंशन में आप हैं, कहीं ना कहीं मैं भी उतने ही चिंता में हूँ और सभी लोग उतने ही चिंता में हैं कि इस समस्या से कैसे निपटा जाए। तो इस समस्या से निपटने के लिए आपको हिम्मत रखना पड़ेगा, एक एक प्रिकॉशंस लेना पड़ेगा जो चीज़ें बताई जा रही हैं रोज़ रोज़ाना बेसिस पर। तो इस बात का तो आपको स्वयं ख्याल रखना है, कोशिश करना है कि आपको लड़ना है, ना कि डरना है। डर के कुछ नहीं होता। अब जो आना था वो आ गया, अब इसको कैसे हम अपने व्हील पावर हिम्मत के दम से निकालेंगे वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। मैं तो एक जिम्मेदार नागरिक जैसे घर में बंद हो चुका हूँ, तो आपसे भी अनुरोध है कि आप भी एक जिम्मेदार नागरिक के जैसे घर में बंद हो जाइए। अब चर्चा करते हैं इनके आगे जनरल एनालिसिस की तरफ। तो सबसे पहले चीज़, इनकी स्क्वायर हथेली है, तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होते हैं, ज़िद्दी होते हैं, कोई कार्य करना है तो बस करना है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और गुलाबी हथेली तो धन को अट्रैक्ट करती है, मूलतः ग्रहों में स्ट्रेंथ है तो 55% राजयोग का फल आ रहा है, जो कि ज़िंदगी बिताने के लिए बहुत उम्दा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रही, इच्छा शक्ति भी प्रबल है, तर्क शक्ति भी अच्छी है, डिजायर्स के बहुत उम्दा योग हथेली पर मौजूद। तो व्यक्ति काफ़ी डिजायरेबल होता है, इनकी डिजायर्स बहुत ही उम्दा किस्म की होती है। इनको कुछ करना है तो फिर करना है, लड़ना झुकना नहीं है, लड़ के करना है। थोड़ा सा अंदर से कभी कभार कमज़ोर फील करेंगे, लेकिन इतनी भी वीक नहीं थी कि व्यक्ति हमेशा कमज़ोर फील करे। एक सिंगल लाइन है तो इंसान जो भी अपने जीवन पर है ना, अपने दम पर है, इसमें कोई संदेह नहीं है। समझदारी के लूप अच्छी है, लेकिन डिसीजन मेकिंग में प्रॉब्लम। तो व्यक्ति 25 में साल से लेके 30 में, हाँ मूलतः मान के चल लो आप, 30 में 32 में तक इनके निर्णय खराब होने के बहुत ही आशंका रहते हैं कि ये लोग कुछ गलत निर्णय लेंगे जो कि इनके ज़िंदगी के लिए ही अच्छा नहीं साबित होगा। तो निर्णय अभी भी आपको सोच समझ के लेने की आवश्यकता है।
बाकी हथेली पर खड़ी लाइन्स मौजूद है तो इस केस में व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं। यहाँ पे देखो खड़ी लाइन्स मौजूद है। फिर देखो इनकी बृहस्पति फिंगर छोटी है, तो बृहस्पति फिंगर छोटी रहने की वजह से और सन फिंगर बड़ी रहने की वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी हिम्मती होते हैं, इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है, कोई परेशानी नहीं। और सन और सैटर्न के अटैचमेंट है तो व्यक्ति कैलकुलेटिव है, बुध फिंगर छोटी है तो इंसान अपने कार्य को कहीं ना कहीं लापरवाही से करेंगे, एकदम लापरवाही। तो लापरवाही आपको नहीं करना है, कोशिश करना है कि अपने काम को बड़ी ईमानदारी से करें। और पैसे इनके काफ़ी खर्च होते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है, पैसे अच्छे खर्च होते हैं इनके, एकदम कन्फर्म। तो पैसे पर कंट्रोल करना है, खर्च की स्थिति को ज़्यादा बढ़ने नहीं देना है। दूसरा, अब इनके ग्रहों की तरफ चलते हैं। तो सर्वप्रथम बृहस्पति, तो बृहस्पति इनकी है ठीक ठाक मीडियम में है, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ना, ये आपको परेशान करती है, प्रारंभिक समय से ही आपके ज़िंदगी पर परेशानी बनी रही होगी, ये कन्फर्म है। और ये जो स्क्वायर बनना है ना, छत्तीस के बाद की ज़िंदगी को अच्छा करता है और कुछ लाइंस इनके हथेली पर मौजूद हैं। इस केस में व्यक्ति कहीं ना कहीं परोपकारी होता है, सेवाभावी नेचर होता है, दूसरे के हेल्प के लिए हमेशा तत्पर रहता है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। तो इनकी आयु जो है ना, इनकी आयु थोड़ा मिस्टेक हो गया मेरे से, इनकी आयु बत्तीस वर्ष के भी है, फिलहाल तैंतीस वर्ष की हो जाएगी, तो मैंने गलती से बोल दिया, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपकी अभी स्ट्रगल है कुछ दिनों तक, वो मैंने दिखा दिया। ये कंटिन्यू लाइंस आपकी बने हुए थे, लेकिन यहाँ पर कुछ कुछ प्रोग्रेस लाइन थे जो कि आपको कहीं ना कहीं सफलता दिला रही थी, तो वो मैं जीवन रेखा पाके उसको पूरा क्लियर कर दूंगा। इनकी आयु बत्तीस वर्ष की है, तैंतीस वर्ष हो जानी है। तो इनके बृहस्पति है अच्छी यहाँ से, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं घर से बाहर का इनको वैल्यू मान सम्मान मिल जाता है, अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाते हैं। स्क्वायर बहुत उम्दा बन रहा है। और कुछ जो ये लाइन्स है ना, ये आपके परोपकार, इंसान मददगार पर्सनालिटी का होता है, ईमानदार होता है, नो डाउट। फिर देखिए इनकी सैटर्न, तो यहाँ पर से कुछ लाइंस मौजूद हैं, तो इंसान की ज़िंदगी के लास्ट पीरियड बढ़िया बीतेगी, भाग्य रेखा बड़ी उम्दा, यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनत ही मेहनत का फल इनको मिल जाएगा सिक्सटी परसेंट के अराउंड, इसमें कोई डाउट नहीं है। और लाइन ऑफ एजुकेशन काफ़ी अच्छी है, तो व्यक्ति हंड्रेड परसेंट अपने कार्य को ईमानदारी से करने वाले, बेसिक नॉलेज की कोई कमी नहीं। फिर देखिए सूर्य रेखा, एक सूर्य रेखा एक जो एक सोर्स ऑफ इनकम दर्शाती है, एक और सूर्य रेखा अपने कार्य को बड़े एक्यूरेसी से करेंगे, बड़ी मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग हैं जो कि आपकी छत्तीसवें के बाद डेवलप्ड है, तो व्यक्ति को छत्तीसवें के बाद इसका बेनिफिट अवश्य ही मिलता है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। सूर्य पर्वत प्रबल है आपका, तो व्यक्ति नेम फेम लेने के लिए हमेशा तत्पर रहते होंगे, वो कार्य करते होंगे जिनमें इनको मान सम्मान प्रतिष्ठा मिले, इसमें कोई डाउट नहीं, इनको मिलेगा, ये वैसा कार्य जरूर करेंगे। खड़ी लाइंस मौजूद है तो जंगल में भी छोड़ दो तो ये पैसा कमा के आ जाते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। व्यक्ति में पैसे कमाने की एबिलिटी बहुत अच्छी रहती है, सूर्य बुध है ठीक, तो आगे चल के व्यापारिक दृष्टिकोण से स्थितियां बहुत अच्छी नजर आ रही है, इंसान व्यापार करके अपने जीवन पर पैसे कमा सकते हैं।
फिर देखिए मंगल, दोनों ही मंगल बहुत उम्दा, एनर्जी लाजवाब, एनर्जी जरूरत से ज़्यादा। व्यक्ति काफ़ी एनर्जेटिक होता है, अपने कार्य को बड़े एनर्जी से करते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। और मंगल अच्छा है तो लॉजिकल भी है, स्वस्थ भी रहेंगे, जल्दी किसी प्रकार की स्वास्थ्य की परेशानी भी नहीं होती। अब उतनी ही कुछ लापरवाही कर दी जाए वो तो अलग ही बात है, लेकिन इन लोगों को जल्दी किसी प्रकार के स्वास्थ्य की परेशानी नहीं देखी गई है। और मंगल बढ़िया है तो ज़मीन जायदाद से बेनिफिट, रियल एस्टेट से बेनिफिट आपको अवश्य ही होता है। लेकिन कुछ दिक्कत था जो विपरीत परिस्थिति बना रही थी और कहीं ना कहीं हल्की हल्की राहु लाइन का भी कट था, तो वो चीज़ मैं क्लियर करूंगा अभी आगे चल के। चंद्रमा इनकी बहुत बढ़िया, पैसे की फ्लो ज़िंदगी पे अच्छी रहती है। कुछ साल दो साल का तकलीफ मैं तो अभी देख ही रहा हूँ आपका, उसके बाद से स्थितियाँ अच्छी हो जाएंगी। छत्तीस के बाद ज़िंदगी ठीक ठाक मुझे नज़र आ रही है आपकी। एक सैंतीस में थोड़ी बहुत दिक्कतें रहेंगी, लेकिन छत्तीस के बाद मूलतः अच्छी ही रहेगी। चंद्रमा अच्छा है तो व्यक्ति अपने कार्य में बहुत ईमानदार रहता है और घर से बाहर का उन्नति इनको होता है। एक केतु पर्वत पर फिश बन रहा है तो आकस्मिक धन लाभ की प्राप्ति करा रहा है। शुक्र बहुत बढ़िया, तो इंसान की ज़िंदगी बहुत मज़े में बीतनी है। और मूवी लाइन, मॉडलिंग और कहीं ना कहीं कपड़ों के, गारमेंट्स के, बुटीक के कार्य से आपको बेनिफिट ये आपके शुक्र मुझे बता रही है। लग्जरी के प्रॉपर योग हथेली पर मौजूद, तो व्यक्ति को लग्जरी का साथ, साथ मिलता ही मिलता है। इनकी मंगल बहुत प्रबल, ज़बरदस्त, इंसान बहुत एनर्जेटिक, किसी भी परिस्थिति में अपने आप को हारने ये लोग नहीं देते। ये लोग हमेशा कोशिश करते कि मैं जीतूं, ऐसा काम करूं कि मुझे जीत मिले। पराक्रम बहुत लाजवाब। जीवन रेखा बढ़िया है तो आयु दीर्घायु 75 ईयर प्लस की आयु जा रही है आपकी, दीर्घायु सेंस में बातें जा रही हैं। प्रारंभिक समय से स्ट्रगल रहा जिंदगी पर, राहु लाइन भी था और कुछ ऐसे विषम परिस्थितियां भी आपकी ज़िंदगी पे बनी। यहाँ भी एक कट था देख लो, तो अभी आपकी कट तीस वर्षों के बाद तो मुझे दो दिख ही गई, एक देखो ये एक ये, तो तीस से लेके बत्तीस चौंतीस तक तो दिक्कतें हैं, उसके बाद पैंतीस से स्थितियां अच्छी हैं, फिर एक दिक्कतें आ गई सैंतीस में, तो सैंतीस में एक दिक्कत यहाँ भी मुझे नज़र आई और आगे अभी आपकी थोड़ी बहुत नॉर्मल दिक्कत है, उसका उपाय मैं आपको दे दूंगा, निश्चिंत रहे आप। ये हल्की सी यहाँ एक यहाँ, तो ये तो सैंतीस वाली थोड़ी प्रबल है, उसके पहले हल्की हल्की प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, तो कहीं ना कहीं स्थितियाँ आपके चौंतीस वर्ष के बाद सामान्य होते हुए मुझे नजर आ रही है। सैंतीस वर्ष में एक हल्की तकलीफ है जो मैं अभी उपाय, उपाय दे दूंगा, बाकी आपकी फोर्टी में अच्छी प्रगति है और कंटिन्यू प्रगति के योग बने हुए हैं। उसके बाद से ज़िंदगी आपकी कंप्लीटली चेंज होने वाली है फोर्टी के बाद। उसके पहले थोड़ा ऊपर नीचे का समय रहेगा, कुछ प्रोग्रेस लाइन भी है, थोड़ा स्ट्रगल्स भी रहेगा ज़िंदगी पर, ऊपर नीचे चलेगा, अपने जीवन को गुजर बसर करने में थोड़ी स्ट्रगल आपकी ज़िंदगी पर ज़रूर रहेगी, लेकिन चौंतीस वर्ष के बाद थोड़ा राहत का आपको सांस मिलेगा, लेकिन मूल तरक्की आपकी फोर्टी के बाद ही नज़र आ रही है हमें। लेकिन इतनी भी अभाग्य नहीं है कि आपकी ज़िंदगी नहीं कटेगी, बहुत ही अच्छे तरीके से कटेगी, आपके पास अपॉर्चुनिटी आएगा, काम आएगा, आप उसको करके पैसा कमाओगे।
यहाँ पर से ये दिक्कत था तो प्रारंभिक समय में प्रॉब्लम्स आई होंगी, अभी इनकी बत्तीस की है तो भी कोई विशेषकर दबाव नहीं है, माइंड के बहुत प्रबल है और माइंड रेखा है बहुत बड़ी, तो इस इनसे दिमाग बहुत तेज होता है आपका, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस में आपको निर्णय नहीं लेना, इतनी बड़ी भी कभी कभार अच्छी नहीं मानी जाती। हर टाइम बहुत अच्छे हैं, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त इंसान कभी भी अपने ज़िंदगी पे हारता नहीं है, बहुत संतुलित व्यक्ति होते हैं ये लोग। ये लोग हमेशा कोशिश करते हैं कि चलो मुसीबत आ गया अब उसको लड़ते हैं, जीतते हैं, और कहीं ना कहीं ये प्रयास करके जीत ही लेते जब आपकी ये टेंडेंसी रहेगी तो। और शुरू से भाग्य रेखा गड़बड़ थी, लेकिन आपकी भाग्य रेखा 24 के बाद अच्छी थी और कंटिन्यू चली थी। अभी 32 से ये यहाँ पर थोड़ा सा छूटा है, लेकिन कहीं ना कहीं कवर अप की है। लेकिन जब दो लाइंस बनते हैं तो व्यक्ति के प्रोफेशन चेंज होते हैं, और अगर आपकी जीवन रेखा पे कुछ राहु लाइन रहे तो वो तो नॉमिनल है, वो आपको प्रॉब्लम्स तो देगा ही देगा। और फिर आपकी जो है ना फेट लाइन अभी है बढ़िया उम्दा, तो जीवन के लास्ट तक बढ़िया है, घर से दूर का उन्नति दिखा रही है हमें। एक मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग छः सैंतीस के बाद की मुझे आ रही है, तो इस केस में व्यक्ति को बेनिफिट मिलता है। तो थोड़ा स्ट्रगल आपकी ज़िंदगी पर भी है, 2-3 वर्ष का कर लीजिए और उसके बाद से आपकी ज़िंदगी अच्छी है। मूलतः अगर मैं एक आंकड़ा बताऊं आपको तो 37 से बहुत बढ़िया, थोड़ा दिक्कत होगा, नेगेटिव एक्सपेंस है 37 में उस, लेकिन रहेगा बढ़िया, पैसे आ जाएंगे। उसके बाद 40 से तो बहुत ही उम्दा, बुध रेखा भी टूटी टूटी है तो व्यापार करने का बहुत उम्दा पैमाने पर मैं आपको सजेशन नहीं दूंगा, छोटा मोटा रूप से कर सकते हैं, नौकरी भी कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब छोटा मोटा मैं इसलिए भी बता रहा हूँ ना, ये एक, एक ये कंप्लीट जरूर कर गई है, ये सब थोड़ी टूटी हुई है तो बड़े पैमाने पर नहीं करना, कोशिश करना है कि ऑफिशियल वर्क करे या वैसा काम करे जिसमें आपको नुकसान ना हो। जैसे आपकी चंद्रमा प्रधान है तो लोगों से जुड़ा हुआ, और कहीं ना कहीं कपड़ों का शुक्र भी बढ़िया है, तो जिसमें आपको पैसा बर्बाद होने का चांस नहीं है वो काम करने का कोशिश करें। और अगर जॉब मिले तो वो भी कंटिन्यू बेसिस पर करें, एक सूर्य रेखा अच्छी है आपकी। बाकी मनी ट्रायंगल तो फिलहाल बहुत ही उम्दा नहीं है, हल्की सी दिख रही है, वो नॉर्मल है, इसमें बहुत पैसा ये आपको नहीं देता। मल्टीपल प्रॉपर्टी के बहुत ही एक्स्ट्रा योग है, तो आगे लिख के ले लो, पैसे तो आने ही हैं आपके पास, बस थोड़ा पेशेंस रखने की आवश्यकता है, आपके पास पैसे अवश्य आएंगे। तो ये था इनके तरीका पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनल मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।